बच्चों हिंदी की ग्लास वर्क बुक में पेच नमबर 77 पे आपको व्यंजन त लिखना है यह है व्यंजन त, त से ताला अब हम यह लाइन में व्यंजन त को ट्रेस करेंगे सबसे पहले हम थर्ड ब्लू लाइन से उपर की और स्ट्लेंटिंग लाइन करेंगे फिर सेकेंड ब्लू लाइन के थोड़े उपर हम कव करेंगे और स्लिपिंग लाइन बनाएंगे फिर उपर की और जाकर फर्स ब्लू लाइन को टच करके थर्ड ब्लू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन बनाएंगे और उपर करेंगे शीरो रेखा व्यंजन त थौर्ट ब्ल्यू लाइन से उपर की और स्लेंटिंग लाइन करेंगे फिर सेकिंड ब्ल्यू लाइन के थोड़े उपर हम कव करेंगे और स्लिपिंग लाइन बनाएंगे फिर उपर की ओर जाकर first blue line को टच करके third blue line तक standing line बनाएंगे और उपर करेंगे शीरो रेखा third blue line से उपर की ओर slanting line करेंगे फिर second blue line के थोड़े उपर हम कव करेंगे और slipping line बनाएंगे फिर उपर की ओर जाकर फर्स ब्लू लाइन को टच करके थर्ट ब्लू लाइन तक standing लाइन बनाएंगे और उपर करेंगे शीरो रेखा इस तरह फर्स लाइन में दिये गए सारे व्यंजन तको हम ट्रेस करेंगे अब हम यहाँ पर अपने आप व्यंजन तको लिखेंगे सबसे पहले हम फार्ट ब्लू लाइन से उपर की ओर slanting लाइन करेंगे फिर second ब्लू लाइन के थोड़े उपर हम कउ करेंगे और slipping लाइन बनाएंगे फिर उपर की ओर जाकर first blue line को touch करके third blue line तक standing line बनाएंगे और उपर करेंगे शीरो रेखा विएनजन त third blue line से उपर की ओर slanting line करेंगे फिर second blue line के थोड़े उपर हम कव करेंगे और slipping line बनाएंगे फिर उपर की ओर जाकर first blue line को touch करके third blue line तक standing line बनाएंगे और उपर करेंगे शीरो रेखा वियंजन तव third blue line से उपर की ओर slanting line करेंगे फिर second blue line के थोड़े उपर हम कव करेंगे और sleeping line बनाएंगे फिर उपर की ओर जाकर फर्स ब्ल्यू लाइन को टच करके थर्ट ब्ल्यू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन बनाएंगे और उपर करेंगे शीरो रेखा वियंजन त बच्चो इस तरह आपको वियंजन त को आपकी क्लासवर्ग बुक में लिखना है ये क्या है बच्चो ये है त से तर्बूच तो हम यहाँ पे लिखेंगे वियंजन त सबसे पहले हम करेंगे स्लैंटिंग लाइन नीचे की ओर से उपर की तरफ फिर कव करके स्लिपिंग लाइन बनाएंगे और फिर उपर से नीचे की और standing line और उपर करेंगे शीरो रेखा तो से तरबुज अब हम यह तरबुज को पहले जो dotted line दी है उसको हम join करके तरबुज के picture को complete कर देंगे फिर हम उसके अंदर रंग भर देंगे इस तरह आपको सारी lines को join करके तरबुज के picture को complete कर देना है और फिर उसमें आपको जो तरबुज का color कौन सा होता है green और अंदर से red तो इस तरह आपको इसमें रंग भर देने है